मौजूदा सरकार वो नहीं कर पा रही है।
मतलब क्या किया था राहुल गांधी ने यूपीए सरकार में? क्या किया था? पाकिस्तान और चाइना का साथ संबंध बनाया था। ये क्या न्यूज हो सकता है? अब क्यों बनाया था संबंध पाकिस्तान और चाइना का साथ, जब पाकिस्तान और चाइना हमारा दुश्मन है? आप क्या कंडीशन में संबंध बनाया था वो तो लोगों को बताओ। क्या एग्रीमेंट हुआ था आप लोग संबंध बनाने का समय में? क्या वो कश्मीर छोड़ दिया था, पीओके हम लोग को दे दिया था? क्या चाइना ने भारत का ऊपर अपना क्लेम विड्रॉ कर लिया था? क्या हुआ था? कौन सा संबंध बनाया था? एक तो संबंध मैं जानता हूं कि आपने कुछ रुपया Rajiv Gandhi foundation Chinese embassy से मिला था, उसका बाहर जाके कौन सा एग्रीमेंट हुआ था? और ये जो आप बार बार बोल रहे हैं कि भारत का सेना पिट गया, उनका ये आपका इंफॉर्मेशन कहां से आ रहा है? ये सोर्स कहां कौन है? हमारा सोर्स है भारतीय सेना ने पीटा, लेकिन आप बार बार बोलते हैं भारतीय सेना पीट गया, तो उसका सोर्स क्या है? सोर्स तो बताओ। या तो वो देशद्रोही होगा, नहीं तो या कोई चाइनीज होगा। अब बताओ, सोर्स बताओ, तभी हम थोड़ा देख सकता हूं।
सरकार और सेना के बीच में क्या कोई क्लैशेस, विवाद चल रहा है? राहुल गांधी पूछ रहे हैं।
ये तो राहुल गांधी ही मालूम पड़ेगा वो चाइना को क्या संदेश देना चाहते हैं। मतलब अगर वो चाइना को संदेश देना चाहते हैं कि सेना और सरकार अलग है, तब तो उनको मुबारक है। लेकिन भारत का हर लोग जानते हैं कि सेना का साथ पूरा देश, सरकार तो छोड़ दीजिए, पूरा देश सत्तन का तरफ खड़ा है। वो तो सब देश जानते हैं, उसमें तो कोई, हमें तो कुछ विवाद नहीं दिखाई दिया।
After Kamal Nath, Nitish Kumar has said that कि राहुल गांधी जो है 2024 के लिए पीएम का चेहरा है।
अच्छा है, चेहरा ही तो है ना, कैंडिडेट ही है। तो प्रधानमंत्री जी तो नरेंद्र मोदी जी है, वो तो शेयर ऑक्यूपाइड है। बाकी आप कैंडिडेट चाहे कमलनाथ बने, नीतीश कुमार बने, हमारा क्या फर्क पड़ता है? बने राहुल जी, उसमें हमारा क्या फर्क है? कैंडिडेट के लिए आपको मुबारक है, लेकिन पीएम का आसन खाली नहीं है, उसमें तो मोदी जी है और रहेगा भी।
बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का ये भी कहना है कि केंद्र गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट से विज्ञापन की सरकार है। आप लोग विज्ञापन पे इतना पैसा खर्च करते हैं, लेकिन जिन चीजों में खर्चा होना चाहिए वो नहीं है, सिर्फ विज्ञापन भरी सरकार।
देखिए, मैंने तो देखा हूं कि ये सरकार नेशनल हाईवे का सरकार है। मैं तो देखा हूं ये सरकार एम्स बनाने वाला सरकार है। मैं तो देखा हूं ये सरकार रेल को पूरा उत्तर पूर्व का सीमाओं तक ले जाने का सरकार है। मैं तो देखा हूं ये सरकार गरीब को अन्न देने वाला सरकार है। मैं तो देखा हूं ये सरकार घर घर में बिजली देने वाला सरकार है। तो आप कहां से देखा हो विज्ञापन? अगर आप देखें तो ये सरकार जितना काम करता है उससे बहुत कम बोलता है, नहीं तो हर दिन विज्ञापन का जरूरत होता था।
तो पता नहीं नीतीश जी का क्या इसमें कहाँ से वो ये बात निकाला,
महबूबा मुफ्ती ने सीजेआई को एक लेटर लिखा है, उसमें कहा है कि देश के जो मूल अधिकार है वो लग्जीरियस और इंटाइटलमेंट यानी कि विलासिता हो चुके हैं वो अधिकार।
पता नहीं ये सब क्या है, ये तो उनको ही मुबारक है, क्या बोल।
एक आखिरी सवाल है, बौद्ध धर्म गुरु दलाई लामा ने कहा है कि चीन सरकार ने बौद्ध धर्म को नष्ट करने की कोशिश की है, जहर मानकर हमें नुकसान पहुंचा है, लेकिन हमारा जो धर्म है अभी भी है वह।
देखिए, बौद्ध धर्म एक बहुत ही, जैसे आप जानते हैं, बहुत ही आध्यात्मिक एक तपस्या का केंद्र है। भगवान बुद्ध ने देश को नहीं पूरा विश्व को प्रेम और भाईचारा का संदेश दिया था और हमारा ये विश्वास भी है और हम ये मानता भी है कि कभी भी बौद्ध धर्म को कोई क्षति नहीं पहुंच पाएगा, वो बढ़ते ही जाएगा। इसलिए बौद्ध धर्म का जो बेसिक टीनेंट है वो पूरा विश्व को अमन और शांति का वाणी देता है।
कई राज्यों में चुनाव होने हैं। गृह मंत्री अमित शाह ने बोला है कि जेडीएस से जुड़े लोग अफवाह फैला रहे हैं कि कर्नाटक में हम उनके साथ अलायंस करेंगे।
मेरा, मेरा, मैं, मैं ये सब का बहुत,
भारत जोड़ो यात्रा में बिना स्वेटर के वो यात्रा कर रहे हैं, वो बता रहे हैं कि उनके अंदर जिस तरीके से अध्यात्म है, उनकी यात्रा काफी सक्सेसफुल है, वो बता रहे हैं।
देखिए, देश का करोड़ों लोग होगा जो बहुत ज़्यादा ठंडा का समय में बहुत ज़्यादा कपड़ा नहीं पहनता है। कोई लोग टी शर्ट में रहता है, कोई लोग बिना टी शर्ट भी रहता है, तो उसमें क्या एक्सेप्शन है? ये आप टी शर्ट में है तो वो अपना फैशन है, कोई कुर्ता में रहेगा, कोई टी शर्ट में रहेगा, किसी को ठंडा लगेगा, किसी को ठंडा नहीं लगेगा, किसी का निमोनिया कॉफ है उसको ठंडा ज्यादा लगेगा, किसी का निमोनिया कॉफ नहीं है, बॉडी भगवान ने थोड़ा रेजिस्टेंस पावर ज्यादा दिया है, उनको नहीं आएगा ठंडा। तो ये क्या बात है, मेरा तो समझ में ही नहीं आते हैं कि आप टी शर्ट पहनते हो, आप पहनो ना, कल आप सूट पहनो, पहनो ना, वो आपका मर्जी है, उसमें हमारा क्या जाता।